इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Sensesit Gel का उपयोग न्यूरोपैथिक दर्द के इलाज के लिए किया जाता है। यह कुछ रासायनिक संदेशवाहकों की रिहाई को रोकता है जो दर्द और सूजन का कारण बनते हैं। यह कैल्शियम चैनल गतिविधि को संशोधित करके दर्द को कम करता है। Sensesit Gel केवल बाहरी उपयोग के लिए है और इसे आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार सख्ती से इस्तेमाल किया जाना चाहिए। दवा की एक पतली परत को साफ और सूखे हाथों से प्रभावित क्षेत्रों में रगड़ें। अपनी आंखों, नाक या मुंह के संपर्क में आने से बचें और इसे घायल या क्षतिग्रस्त त्वचा पर लगाने से बचें। इन क्षेत्रों के साथ आकस्मिक संपर्क के मामले में आपको इसे बहुत सारे ठंडे पानी से धोना चाहिए। यह आमतौर पर बहुत कम या कोई साइड इफ़ेक्ट के साथ अच्छी तरह से सहन किया जाता है। हालांकि यह कुछ लोगों में आवेदन के स्थान पर जलन या चुभने का कारण हो सकता है। ये आमतौर पर अस्थायी होते हैं और समय के साथ हल हो जाते हैं। यदि वे खराब हो जाते हैं या दूर नहीं जाते हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। हालांकि त्वचा पर इस्तेमाल की जाने वाली दवाएं आमतौर पर अन्य दवाओं से प्रभावित नहीं होती हैं। आपको अपने डॉक्टर को यह बताना चाहिए कि क्या आप सुरक्षित रहने के लिए कोई अन्य दवा ले रहे हैं। आपको अपने डॉक्टर को यह भी बताना चाहिए कि क्या आपको यह सुनिश्चित करने के लिए कोई चिकित्सीय स्थिति या विकार है कि यह सुरक्षित है। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।